नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सबका मेरे चैनल क्रेटिव जोन में तो आज मैं फिर से आपके लिए सिंधी का एक नयार डिजाइन लाई हूँ जो दिखने में बहुत ही सुन्दर है और इसे बनाना बहुत ही असान है अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो आप उसे लाइक कर दिजे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे दबा दिजे अगर आपका मेरे वीडियो के बारे में कोई भी राय हो या कुछ भी पूछना है तो आप मुझे जरूर कमेंट करें तो चलिए मैं आप वीड आज के डिजाइन का ग्राफ इस प्रकार से है आप चाहे तो वीडियो को पॉस करके देख सकते हैं मैंने यहां से यहां पर पहले से ही सीसा लगा दिया अब मैं आपको बताती हूँ इस डिजाइन की सिर्वार कहां से करना है तो सबसे पहले हम यहां पे इस तरह से यहां प फूराइसा कपड़ा पकरते हूए और धागे को सूई से आगे करते हूं यहां से आप देखेंगे ग्राफ यहां जा रहा तो जैसे takeenf Storyं को अगर करके er जूद्य को सूऊइ से ठागे को आगे रखेंगे के स्च तरह से और फीर देखें यहां जा रहते हैं, हम यहां इन दोनों के बीच में यहां पे हम पहले ही जब दो आए तो एक पॉइंट बना लेंगे हमें वहां से इस तरह से यहां पे आना है और इसके बार यहां से हम यहां जाएंगे फिर यहां से यहां जैसे जैसे क्राप जा रहा है हमें वैसे वैसे जाना है फिर हम यहां से यहां आएंगे और यहां से अब देखे हम यहां से आ रहे तो जो पहले यहां आ रहा मेरा ग्राब तो जो पहले से मैंने यहां पे कपड़ा पकड़ था ठीक उसी जगह पे इस तरह से וא पकर लेंगे और फिर यहां से यहां जैसे कि मैंने हमेजा कहा है कि सिंदिका चार स्टेप होता है यहां पर मैं अभी आपको पहला स्टेप बता रही हूं कि उसे कैसे करना है अब जब आप यहां से यहां आएंगे तो आप देखने कि यहां पे दो धागा है तो आप देखने कि यहां पे मेरा पहले से उपर से यहां पे उपर से है और यह जो इसके सीधे का लाइन है वो नीचे से है तो यहां से हम उपर आएंगे और यहां से हम नीचे करेंगे आप हमेशा जब इस तरह का आपका डिजाइन ग्राफ आए तो आप हमेशा देखेगा देखे यहां उपर है और यहां पे नीचे है यहां उपर है और यहां नीचे है और यहां भी देखे यह नीचे है तो यहां उपर है इस बात का हमेशा आप आप ध्यान रखिएगा कि आपका ऊपर तो एक नीचे होना चाहिए तभी आपका डिजाइन सही जाएगा वरना आपका डिजाइन गलत हो जब आप देखे मैंने जैसे यहाँ नीचे से लेके आया था तो अब हमें यहाँ पे ऊपर से अपने धागे को लाना है और फिर अपर से आ रहा है तो अब हम यहाँ पे इस तरह से जब एक कोई भी धागा आए तो यहाँ पे इस तरह से अपने ग्राप को नीचे से लेके आएंगे लाइन को और इसके बाद इस तरह से यहाँ पे आएंगे अब जैसे जैसे मेरा ग्राप जा रहा है हम वैसे वैसे जाए यहां से हां और इहां से और दना,प जैसा कि मैंने यहां पर अपने ढगे को इस धागे की नीछे से लेके आये तो इसी परकार यहां भी हमें इस तरह से धागे की नीछे से सुई को लाना आ Viel मेरा ग्राफ यहां से यह यहां पर बनाया था उसी प्रकास से हमें यहां भी बनाना है और इसी तरह हम पूरे राउंड को कम्प्रीट कर लेंगे मेरा पहला स्टेप अब खर्तम ही हो रहा है अब मैं आपको बताऊंगी कि दूसरे स्टेप में क्या करना रहा है देखे इस तरह से और यहां पर हम अपने सूई को धागे के नीचे से लेकर जाएंगे और फिर देखिए जो मैंने पहले जहां स्टार्ट किया तब मैं वहां आ गई हूं तो इस तरह से यहां पर ऐसे फ़र सा कप्रा पकर के कर लेंगे और यहां पर इस तरह से हम नीचे सूई करेंगे और यहां मेरा ग्राफ है हम वहां पर सूई को निकालेंगे और इसके बाद हम अब यहां से यहां जाएंगे यहां देखे कि मेरा धागा उपर से है और यह नीचे से है तो हम यहां पर उपर से यहां पर आएंगे अब इसमें अल्टरनेट करना आपको एक बार जैसे हम अभी धागा उपर से आए तो अब यहाँ पे हम नीचे से जाएंगे और इस तरह से फिट्वा सा कपड़ा पकरेंगे और हम इसी तरह से अभी नीचे से यहाँ से सुई गया था तो अभी हम उपर से आएंगे और फिर इन दोनों के बीच में इस तरह से और इसी तरह से हम अपना दूसरे स्टेप भी पूरा कर लेंगे अब मेरा यहाँ दूसरा स्टेप भी खतम हो रहा है अब मैं आपको बताऊंगी तिस्षे स्टेप में क्या करना है इस तरह से यहाँ पे देखे हम यहाँ पे मेरा इस्टे है तो हम यहाँ पे ऊपर से आएंगे अभी नीचे से गया थे और इस तरह से और यहाँ हम नीचे से जाएंगे और इसके बाद जो धागा मैने यहां फिर निकालेंगे कर्eli हि हमें यहां पर जो दो दागे का क्रॉस है हम यहां पर इस तरह से यहां पर हम निकालेंगे यहां से हम इसमे जाएंगे इसके बार फिर यहां से देखिए semi circle बनाते हुए अब हमें तीसरे round को semi circle में बनाना और यहां कपड़े को बिल्कुल ही नहीं पकरेंगे और यह जो पहले से मैंने पहले और second step में धागे से work किया था अब उसी के उपर से हमें तीसरे step करना है यहां पर जैसे जो पहले से धागा था इस तरह से यहां पर उठाएंगे और फिर हम यहां से यहां जाएंगे और इसके बार जो यहां पर इसको हरके हां से खीचेंगे और यहां पर पहले से धागा है उसे इस तरह से सुई पर उठाएंगे और इसे हम इसे खीच लेंगे और इसके बार यहां से हम इसमें जाएंगे और इसके बा जब हम यहां पर लौटेंगे तो यहां पर देखेगा एक दो तीन चार धगा है तो हम यहां पर पहले वाले धागे को उठाएंगे इसको हल्के हाझ से खीचेंगे फिर यहां दूसे चोड़ेंगे और तीसरा को उठाएंगे उसके बाद हम यहाँ पे इस तरह से आएंगे और आपका डिजैन देखेंगे आप सेमी सरकल में बनते जारा फिर यहाँ से इसे उठाएंगे इसके बाद हमें यहाँ आना है और फिर यहाँ से इसको उठाके फिर हम इसमें आएंगे और इसके बाद आपको यहाँ से देखें आप इसमें यहाँ पे इस तरह से और हलके हाँ से आप बीच बीच में धागा को लूज करते रहेगे ताकि आपका डिजैन टाइट ना हो यहाँ से फिर इस तरह से देखें आप यहाँ से यहाँ पड़ाएंगे यहाँ आने के बाद देखें यहाँ से और फिर यहाँ से इस तरह से यहाँ पे फिर यहाँ से यहाँ आएंगे अब हम इसमें जाएंगे इसमें हम देख लें एक, दो, तीन बना हुआ तीन बना हुआ यानि हम इसको पूरा भड़के ही निकलेंगे इस तर से एक यहाँ पर आएंगे देखे जब तीसरे में आएंगे तो हम देखने हैं यहाँ पर चार धागा है तो इस तर से हम एक और दूसरा को छोड़ देंगे फिर यहाँ पर तीसरा जो नीचे इसको इस तर से सुई में उठा लेंगे और इसके बाद यहाँ पर इस तर से पहले से धागा है हम इस तर से सुई में लेंगे पीरा में इसमें आना है और इस बॉक्स को भी हम एक एक करके भर लेंगे जैसे मैंने यहाँ पर बढ़ा था अब जैसे यहाँ पर तीसरा है यहाँ पर हम दो उठाएंगे एक और दूसरा छोड़ेंगे और फिर यहाँ तीसरा उठाएंगे इस तरह से उसके बाद यहाँ से जो बीच में है इसे हम यहाँ पर एक उठाएंगे और इसके बार देखिए इस तरह से सेमी सर्कल बनाते हैं अब हम इसमें आएंगे और इसे भी एक एक करके भार लेना है अब हम जब यहां पर आएंगे तो यहां पर भी देखिएगा एक दो तीन चार है तो इसी तरह से चार है तो हम पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे और तीसरा उठाएंगे और देखिए अब यह मेरा उपर का डिजाइन कम्प्लीट हो गया अब हम यहां से फिर इसमें आएंगे इसके बाद इस तरह से इसमें और फिर यहां से भी पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे अब हम यहां पर आएंगे और इस तरह से इसे उठाएंगे और यहां पर फिर हम यहां पर उठाएंगे अब फिर से आपका चार धागा दिख रहा है तो यहां पर एक धागा उठाएंगे दूसरे को छोड़ेंगे और यह जो तीसरा है उसे उठाएंगे और उसके बाद हम फिर यहां पर आएंगे और यहां से यहां पर आएंगे और फिर इसे जब देखे यहां एक दो तीन बना यानि की इसे इसे हम पुरा भड़के निकलेंगे जब नहीं हो तो आधर से निकले होता आए जिसमें गये और यहां से अब यहां जाएंगे यहां जाने के बाद इसमें पplease यहां से हम, पहला उठाएंगे डूसरा छोड़ेंगे और फिर यहां पे इसमे तीसरा उठाएंगे और फिर हम यहां से यहां आएंगे और इसी तरह से से मी सरकल बनाते हुए आपको डिजैन तीसरी स्टेप कर लेना है अब यहां मेरा तीसरी स्टेप भी खत्म हो चुका है अब मैं आपको बताओंगी चौथे स्टेप में क्या करना है और यहां इस तरह से फिर हम इसमें जाएंगे और यहां से हम यहांएंगे और यहां से हम इस तरह से इसमें और फिर यहां से यह है पहला वाला इसको इस तरह से पगर के यहां पे और फिर यहां पे जब हम जाएंगे तो एक छोड़ेंगे एक पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे और फिर यहां पे इस तरह से तिसरे को उठाएंगे और फिर यहां से हम यहां आएंगे और यहां आने के बाद हम इस तरह से यहां पर और यहां से फिर इसी तरह से एक छोड़ेंगे एक उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे और तीसरे को उठाना और चौथा छोड़ेंगे और फिर यहां से हम इसमें आएंगे और इसी तरह से चौथा स्टेप भी कम्प्लीट कर लेना है मेरा चौथा स्टेप ही कम्प्लीट हो गया अब यह मेरा डिजाइन फेनिश हो चुका है और इस तरह से यहां पर हम इसे यहां पर पहला उठाएंगे दूसरा छोड़ेंगे और तीसरा उठाएंगे इस तरह से और फिर हम यहां पर इस तरह से नीचे सुई डालके यहां पर नीचे हम गाठ लगा लेंगे देखिए मेरे डिजाइन बन गया है और ये कितना खुबसुरत लग रहा है और आपने देखा ये से बनाना कितना आसान है